नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel जैनी एजुकेशन पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों पेट दर्द की बेस्ट टैबलेट के बारे में। पेट के दर्द को कम करने वाली ऐसी बेस्ट टैबलेट के बारे में हम बात करेंगे जो एक गोली खाते ही पेट का दर्द ठीक हो जाएगा। जब भी दोस्तों पेट दर्द होने लगता है तो पेट में ऐठन आ जाती है, मरोड़े आ जाती है और उसकी वजह से पेट में दर्द होने लगता है। तो एक गोली खाते ही पेट का जो दर्द है वो ठीक हो जाएगा। ऐसी पावरफुल टैबलेट के बारे में हम बात करेंगे और उस पावरफुल टैबलेट का नाम है दोस्तों Meftal spas tablet. Meftal spas tablet के अंदर दो दवाइयां कॉम्बिनेशन में आती है जिसकी वजह से और ज्यादा पावरफुल हो जाती है और इसको खाते ही पेट का जो दर्द है वो ठीक हो जाता है। इस पावरफुल मेडिसिन जिसका नाम है meftal spas tablet, कौन लोग इसका उपयोग कर सकते हैं, कितनी मात्रा में ये खानी है, साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं और सावधानियां क्या रखनी है, सारा कुछ आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलते रहेगी। सबसे पहले जानिए जो meftal spas tablet है आखिर ये क्या है। meftal spas tablet इसका ब्रांड नेम है और इसके अंदर दो दवाइयां कॉम्बिनेशन में है। meftal स्पास जो है मेडिकल स्टोर पर इसी नाम से मिल जाती है। इसके अंदर दो दवाइयां कॉम्बिनेशन में है, पहली है mefenamic acid और दूसरी इसके अंदर डाइसाइक्लोमीन है। दोनों दवाइयां इसके अंदर मिलाई गई है ताकि और ज्यादा पावरफुल हो जाती है। meftal spas tablet के अंदर दो दवाइयां है, जो काम कैसे करती है वो भी जान लीजिए। फिर आगे हम बात करेंगे इसके उपयोग के बारे में, कौन लोग इसको खा सकते हैं। तो mefenamic acid इसके अंदर एनएसआईडी मेडिसिन है दोस्तों, जो दर्द और सूजन को कम करती है। डाइसाइक्लोमीन क्या करती है, पेट और आंत के अंदर जो मांसपेशियां हैं उसमें सूजन और ऐंठन आ जाती है, मरोड़े आ जाती है, जिसकी वजह से पेट में दर्द होने लगता है, तो उस दर्द को ये कम करती है। बात कर लेते हैं इसके उपयोग के बारे में, कौन लोग इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। तो पहला, जिनके पेट में दर्द होने लगता है, क्योंकि वहाँ की जो मांसपेशियां हैं उनमें मरोड़े आ जाती है, ऐंठन आ जाती है और उसकी वजह से पेट में दर्द होने लगता है, तो उस दर्द को कम करने के लिए जो meftal spas tablet है ये यूज़ की जाती है। इसके अलावा दूसरा, इसका उपयोग पीरियड के दौरान किया जाता है। पीरियड के दौरान जो पेट दर्द होता है उस दर्द को कम करने के लिए टैबलेट काम आती है। इसके अलावा इस टैबलेट का उपयोग इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के treatment में भी होता है और शरीर में अगर कहीं मांसपेशियों में दर्द हो रहा है तो उस दर्द को कम करने के लिए टैबलेट काम आती है, क्योंकि इसके अंदर mefenamic acid होता है। अब बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी मात्रा में और कैसे इस टैबलेट को खाना होता है, कब खाना होता है। तो इस टैबलेट का उपयोग दिन में तीन से चार बार किया जाता है। ज़्यादातर इसका उपयोग सुबह, दिन में और शाम को खाना खाने के बाद में इस टैबलेट को लेना होता है। ये टैबलेट खाना खाने के बाद में लेनी है और दिन भर में आपको पानी ज़्यादा पीना है। बात कर लेते हैं इसकी सावधानियों के बारे में, क्या सावधानियाँ रखनी है। तो प्रेगनेंसी के दौरान इस टैबलेट का उपयोग नहीं करना है और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इस टैबलेट का उपयोग नहीं करना है। अगर उपयोग कर रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लेनी है। इसके अलावा इस टैबलेट को खाने के बाद में आपको दिन भर में पानी ज़्यादा पीना है और अल्कोहल अगर कोई व्यक्ति यूज़ कर रहा है, अल्कोहलिक पेशेंट को ये टैबलेट बिल्कुल नहीं लेनी है, वरना इसकी वजह से और ज़्यादा ड्राउजीनेस या फिर डिजीनेस फील होगा।
बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, भाई क्या इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर कोई पेशेंट इस टैबलेट का यूज़ करता है तो इसके बाद में कुछ ऐसे साइड इफेक्ट है जो देखने को मिलते हैं, जैसे कि उसके साथ में डिजीनेस फील होता है, उसको चक्कर आने जैसा लगता है, मुंह में सूखापन आ जाता है, उसको प्यास ज़्यादा लगने लगती है। इसके अलावा विजन जो है वो ब्लर हो जाता है, उसको पेशेंट को धुंधला दिखाई देने लगता है। साथ ही साथ क्या होता है कि जो पेशेंट है उसके शरीर में वीकनेस आ सकती है, पेशेंट नर्वसनेस हो सकता है, यानी नर्वसनेस उसको फील होने लगेगी। इसके साथ में क्या होता है, उसको नोजिया, वॉमिटिंग हो सकती है और पेशेंट को स्लीपीनेस फील हो सकता है। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट है। अगर इसके अलावा कोई दूसरे साइड इफेक्ट आपको देखने को मिलते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी है और मेडिसिन को डिसकंटिन्यू करना है। और कोई भी मेडिसिन यूज़ करने से पहले आपको एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह जरूर लेनी है। तो दोस्तों आज हमने बात किया Meftal spas tablet के बारे में जो पेट दर्द के इलाज में काम आती है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों, और साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसी ही नई नई वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहेगी। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए जैनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल।